मूसा बाईस करोड़ लोगों, बाईस करोड़ अवाम की जो वज़ीर आज़म बात कर रहे हैं ना, उनमें से पाँच करोड़ वो लोग हैं जिस पे Pakistan पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। तो वहाँ पे सब ठीक है, चूँकि बलूचिस्तान के बाद जो सिंध सूबा है ना, वो Pakistan के पसमानदा तरीन सूबा है। तो आपके यहाँ तो कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी नहीं है, सारे मसाइल हल हो चुके हैं।
वज़ीर आज़म साहब के इस इंटरव्यू के ऊपर जो इन्होंने दिया और बड़ी हैरानगी हुई कि जो लफ्ज़ इन्होंने इस्तेमाल किए पब्लिक के लिए किए कि ये मुसीबत है, ये रोला डाल रहे हैं।
जी।
तो मैंने बल्कि ट्वीट भी किया एक शेर जिस पे लोग मुझे कह रहे थे कि कोई हमारी फ्रस्ट्रेशन है, ये तो वज़ीर आज़म की फ्रस्ट्रेशन है।
हम्म।
कुर्सी है तुम्हारी, ये जनाजा तो नहीं है, कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं जाते। देखिए, पॉलिसी का फुकदान है, डिसीजन मेकिंग का फुकदान है। ये लोग डिसीजन नहीं ले रहे, इनसे डिसीजन मेकिंग के अंदर टाइम लग रहा है इनको, इनको पता ही नहीं है क्या करना है।
हम्म। जी।
और मैं फ़र्रुख हबीब साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए ये कहूँगा कि जब इन्होंने बात शुरू की तो मुझे पहली दफ़ा लगा कि कोई तहरीक इंसाफ का कोई ऐसा नुमाइंदा है जो ये मुझे बताने लगेगा अभी कि ढाई साल में हमने क्या क्या किया और ये पिछली हुकूमतों पर नहीं डालेंगे।
हम्म।
तो मैं बड़ा एक्साइटेड हुआ और मैंने बड़े कान धरे कि मैं सोचूं कि ये क्या कह रहे हैं, लेकिन फिर बात वहीं पर आ गई कि पिछली हुकूमतों पर चले गए।
ठीक।
जब 2008 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई तो ये मेरे सामने समा की रिपोर्ट है, हमारे पास जो इकोनॉमिक ग्रोथ थी वो 0.4 परसेंट थी और जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट गई हम पीक पर लेकर गए इसको 3.8 परसेंट पर और 3.7 पर 2013 में हमने ये गवर्नमेंट पीएमएलएन को दे दी 3.7 के ऊपर।
जी। हाँ। हम्म।
3.8 पीक पर हम लेकर गए और आ, आप पूरी दुनिया गवाह है कि पूरी दुनिया के अंदर के अंदर एक इकोनॉमिक बहरान था, पेट्रोल की प्राइस, हर चीज़ महंगाई थी और हमारे मुल्क में हर रोज धमाका होता था।
हम्म। हम्म।
कोई दिन ऐसा नहीं था कि हम उठते थे और हम नहीं देखते थे कि आज हमने कितनी लाशें उठानी है, कितने शोहदा के कितने कितने शोहदा को हमने दफनाना है।
महंगाई कितनी छोड़ के गए थे? चार मरतबा वफाक में Pakistan पीपल्स पार्टी की ने अपनी गवर्नमेंट बनाई, पीएमएलएन ने तीन दफ़ा बनाई, पीएमएलएन पंजाब में दस साल हुक्मरानी की, आप लोग तेरह साल से सिंध में हुक्मरानी कर रहे हैं। मुझे ये बताइए, आपने सिंध के तमाम मसाइल को हल कर दिया है जो सिर्फ ढाई साल में आप ये तवक्को लगा के बैठे हैं कि पीटीआई की हुकूमत सब कुछ ठीक कर देगी?
हम भी बिल्कुल ये नहीं समझते कि किसी के पास जादू की छड़ी है, लेकिन ढाई साल के अंदर कोई एक बात आप ऐसी बता दें।
हम्म।
हम ये कहते हैं कि हमने मशरिक की तरफ जाना है, चलें मशरिक की तरफ पहुंचना तो दूर की बात है, मशरिक की मशरिक की तरफ ये मुंह तो कर लें अपना, ये तो मुंह भी उस तरफ नहीं कर रहा, मुंह इनका मगरिब की तरफ है, कहते हैं कि हमने जाना मशरिक की तरफ है।
जी। हम्म। हम्म।
हम इनको ये कह रहे हैं कि कोई ऐसी चीज ये बता दें कि जिस तरफ ये अपना ये हमें बात करते हैं, दस साल से तो इनकी केपी के, के अंदर भी हुकूमत है, उधर क्या हो गया।
ठीक। हम्म।